नमस्कार साथियों, कैसे आप सब? स्वागत है आप सभी का Knowledge Support के यूट्यूब चैनल पर। आज हम लाए हैं आपके लिए जीव विज्ञान के महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपको SSC GD, SSC CHSL, SSC MTS जैसी परीक्षाओं में सफलता दिलाने में आपकी मदद करेंगे। अब ज़्यादा देरी ना करते हुए चलते अपने पहले क्वेश्चन की ओर, जो कि इस प्रकार है। जीव विज्ञान का जनक किसे माना जाता है? ऑप्शन ए अरस्तु, ऑप्शन बी लैमार्क, ऑप्शन सी साइकस या फिर ऑप्शन डी लिस्टर। साथियों, इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन ए अरस्तु। अब मैं साथियों आपको इन तीनों के बारे में बताता हूँ, लैमार्क, साइकस और लिस्टर। साथियों, लैमार्क ने बायोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था और साइकस एक पौधे का नाम है जिसमें बीज नहीं होते, और लिस्टर आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी के जनक माने जाते हैं। तो फिर चलिए चलते अपने अगले क्वेश्चन की ओर, जो किस प्रकार है। जीवन की उत्पत्ति सर्वप्रथम कहाँ हुई? ऑप्शन ए थल में, ऑप्शन बी वायु में, ऑप्शन सी आकाश में या फिर ऑप्शन डी जल में। तो साथियों, इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन डी जीवन की उत्पत्ति जल में हुई थी। साथियों, इस क्वेश्चन के बारे में एक्स्ट्रा जानकारी देने के लिए कोई बात नहीं है, क्योंकि सभी लोग जानते हैं थल, वायु और आकाश के बारे में। इसलिए अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर, जो किस प्रकार है। प्याज किसका परिवर्तित रूप है? ऑप्शन ए तने का, ऑप्शन बी जड़ का, ऑप्शन सी पत्ती का या फिर ऑप्शन डी पुष्प का। प्याज साथियों तने का परिवर्तित रूप है, तो इसलिए इसका ऑप्शन ए सही होगा, ऑप्शन ए तने का। चलिए साथियों देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन क्या है। मानव रक्त समूह की खोज किसने की? ऑप्शन ए रॉबर्ट कोच ने, ऑप्शन बी रॉबर्थ ने, ऑप्शन सी कार्ल लैंडस्टीनर ने या फिर ऑप्शन डी रोनाल्ड रॉस ने।
साथियों इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन सी लैंडस्टीनर ने। इसके अलावा दोस्तों रॉबर्ट कोच ने हैजे के टीके का आविष्कार किया, रॉबर्ट ने टाइफाइड के जीवाणु की खोज की और रोनाल्ड रॉस ने यह पता लगाया कि मलेरिया मच्छर द्वारा होता है। तो फिर साथियों देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर फाइव, कौन सा रक्त समूह सर्वग्राही होता है? Option A A B, option B A, option C B या फिर ऑप्शन डी ओ। साथियों इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन ए ए बी। और साथियों खास जानने वाली बात यह है कि ए बी ही सर्वग्राही क्यों है, क्योंकि साथियों ए बी में कोई भी एंटीबॉडी नहीं पाई जाती है, इसलिए यह सर्वग्राही होता है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन ए ए बी। तो फिर दोस्तों चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर, जो किस प्रकार है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, कौन सा रक्त वर्ग सर्वदाता होता है? Option A A B, option B O, option C A या फिर ऑप्शन डी बी। साथियों इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन बी यानी कि ओ वर्ग। और ख़ास जानने वाली बात यह है कि साथियों ओ वर्ग ही सर्वदाता क्यों है, क्योंकि दोस्तों इस ओ वर्ग में दोनों एंटीबॉडी पाई जाती है, इसलिए यह किसी भी वर्ग वाले मनुष्य को खून दे सकता है। तो दोस्तों चलते अपने अगले क्वेश्चन की ओर, जो किस प्रकार है। साथियों आपको यह क्लास कैसी लग रही है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अब चलते अपने अगले क्वेश्चन की ओर। रक्त के जमने में किस तत्व की भूमिका मुख्य होती है? ऑप्शन ए एन ए यानी कि sodium, option B C A यानी कि calcium, option C M G यानी कि मैग्नीशियम, या फिर ऑप्शन डी सी यानी कि कार्बन। साथियों जब हमें चोट लगती है तो चोट वाली जगह पर रेड रेड थक्का सा बन जाता है, तो वह किस कारण बनता है? उसका सबसे बड़ा कारण है साथियों सी ए यानी कि कैल्शियम का। तो इस हिसाब से इसका आंसर हुआ ऑप्शन बी कैल्शियम। साथियों चलते अपने अगले क्वेश्चन की ओर, जो किस प्रकार है। क्वेश्चन नंबर एट, प्लाज्मा में कितने प्रतिशत ग्लूकोज होता है? ऑप्शन ए जीरो पॉइंट एक प्रतिशत, ऑप्शन बी जीरो पॉइंट टू प्रतिशत, ऑप्शन सी जीरो पॉइंट थ्री प्रतिशत या फिर ऑप्शन डी जीरो पॉइंट फोर प्रतिशत।
दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन ए 0.1%। अब क्लास को आगे बढ़ाते हैं साथियों और चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि इस प्रकार है। मनुष्य के मेरुदंड में कितनी जोड़ी तंत्रिका होती है? Option A 46, option B 31, option C 52 या फिर ऑप्शन डी 41। साथियों इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन बी यानी कि 31। साथियों ये सभी प्रश्न पिछले पेपरों से लिए गए हैं जो आपको परीक्षा का स्तर जानने में मदद करेंगे कि परीक्षाओं में किस तरह के प्रश्न आ रहे हैं, इसलिए इस वीडियो को ज़रा ध्यान से देखना साथियों। अब चलते अपने अगले क्वेश्चन की ओर, जो किस प्रकार है। अल्फा केराटिन कहाँ पाया जाता है? ऑप्शन ए आँखों में, ऑप्शन बी त्वचा में, ऑप्शन सी बालों में या फिर ऑप्शन डी दांतों में। अल्फा केराटिन साथियों त्वचा में पाया जाता है। इसी के साथ साथियों चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर, जो किस प्रकार है। क्वेश्चन नंबर 11, पाचन के रसों में कौन सा अम्ल पाया जाता है? Option A sodium chloride, option B hydrochloride, option C sulphuric अम्ल या फिर ऑप्शन डी पायरुविक अम्ल। साथियों पाचन के रसों में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाया जाता है, इसलिए इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन बी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तो फिर चलिए दोस्तों अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या है। व्हेल के हृदय में कितने चैम्बर होते हैं? ऑप्शन ए 3, ऑप्शन बी 4, ऑप्शन सी 6 या फिर ऑप्शन डी 7। तो साथियों व्हेल के हृदय में 4 चैम्बर होते हैं। इसके अलावा मनुष्य के हृदय में भी साथियों 4 चैम्बर ही होते हैं। हमारा तेरह क्वेश्चन इस प्रकार है कि आदमी को प्रतिदिन कितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है? ऑप्शन ए 4000, ऑप्शन बी 3400, ऑप्शन सी 3900 या फिर ऑप्शन डी 3600।
साथियों, इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन सी उनतालीस सौ किलो कैलोरी। अब चलते हैं साथियों अपने अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि इस प्रकार है। दांतों की संख्या सर्वाधिक किसमें अधिक पाई जाती है? ऑप्शन ए घोड़े में, ऑप्शन बी मनुष्य में, ऑप्शन सी कुत्ते में या फिर ऑप्शन डी बिल्ली में। दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन ए घोड़े में। और साथियों, इसके अलावा एक जानवर और है जिसमें कि दांतों की संख्या अधिक पाई जाती है। यदि आपको उसके बारे में पता है तो उस जानवर का नाम हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसी के साथ साथियों लेते हैं क्लास का अंतिम क्वेश्चन, जो कि इस प्रकार है। बड़ी आंत की लंबाई कितनी होती है? Option A एक मीटर, ऑप्शन बी दो metre, option C 1.5 metre या फिर ऑप्शन डी 2.5 मीटर। तो साथियों, इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन सी 1.5 मीटर। इसी क्वेश्चन के साथ साथ ही हम आपसे विदा लेते हैं। अगली क्लास में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।